पेट को कम करने का सबसे बहते हैं अगर आप मुटापे से परेशान नहीं है तो अपने बढ़ा हुए पेट से जरूर परेशान होंगे होना भी चाहिए क्योंकि बढ़ा हुए पेट आपको सेह समंधिक कई परेशानियों में भी देता है और आपके फिगर को भी बिगाड कर रहतेता है लेकिन फिगर की कोई बात नहीं यह पांच टिप्स पेट को कम करने में आपकी मदद कर सकते हैं फोड़ा फोड़ा खाए अगर आप एक ही बार में अधिक भोजन करने में यकिन करते हैं और आपको इसकी आजährt तो यह बदल ड़िए अपने डाएट को दो या तीन भागों में बात लें और हर दो या तिन घंटे में थोड़ा थोड़ा खाए इससे आपका पेट भरा रहेगा उर्जा का अस्तर भी बना रहेगा और पेट का मोटापा भी कम होगा तूसरा है गरम पानी सुबा सुबा खाली पेट गरम पानी पीना पेट कम करने के लिए बेहत फाइदे मंद होगा इससे पेट में जमा हुआ वसा धीरे धीरे कम होगा इसके अलावा अगर आप गरम पानी में नीम्बू और शहट डाल कर पीएंगे तो यह और भी फाइदे मंद साबित होगा इतना ही नहीं इसे रो जाना पीने से आप तो रो ताजा और उर्जावान भी महसूस करेंगे दिन भर उर्जा का अस्तर बना रहेगा चौता है नौकासन योगा आपके शहिर के साथ सत्मानसिक परिशानियों को भी कम करता है बढ़ो ये पेट को कम करने के लिए नौकासन योग का सब से बहतर विकल्प है इससे पेट की चर्वी जिस तरह से कम होगी आप खुद इस और महसूस कर पाएंगे पाचवा देर रात तक ना खाएं देर रात को खाना खाना पेट की चर्वी बढ़ने का एक परमुह कारड है अमेशा सोने से दो घंटे पहले ही रात का वोजन कर लें इसके अलावा आप चाहें तो रात के खाने में कुछ हलका पुरका ही खायें अ और इस दोरान कई ऐसी गलतिया कर बैठते हैं जो सेहत को लंबे समय तो नुकसान पहुंचाती है गलत तरीके से वजन कम करना या जादा वजन कम करना सेहत को गंभी नुकसान पहुंचा सकता है डॉक्टर ने बताया कि हल्दी तरीके से वजन कम करने के लिए आपको धेर चाहिए अगर आपको बिना किसी नुकसान के वजन कम करना है तो आपको जल्दबाजी से नहीं बलकि धेरे से काम देना चाहिए डॉक्टर का मानना है कि अगर आप जल्द बाजी में वजन कम करने के चक्करे में कुछ गलत तरीका आज माते हैं तो इससे आपको जल्दी रिजल्ड तो मिल सकता है लेकिन कुछ दिनों के बाद फिर से आपके शरीर पर फैट जमा हो सकता है क्या आप इस खेल को जीवन भर खेलने के लिए तयार हैं डॉक्टर के अनुसार वजन कम करने के मामले में खाना पीना बिल्कुल ना छोड़ें जो कि कई लोग यह गल्दी कर बैठते हैं आप हेल्दी डाइट ले और खाना बिल्कुल भी ना छोड़ें हेल्दी डाइट लेना और साथ में एक्सरसाइज करना वजन कम करने का बेहतर तरीका है लेकिन अगर आप गल्द तरीके चुमते हैं जो आपको रिज़ल तो जल्दी मिल सकता है लेकिन बाद में गंभी नुक्सान हो सकते हैं कई लोग का पेट बाहर की ओर लटका होता है यह चर्वी अलग से नजर आती है। पेट की चर्वी आपका लुग खराब कर देती है, पेट की चर्वी अचानक से नहीं बढ़ती है। इसके पीछे लंबे समय से दोहराई जा रही गलत आदते हो सकती हैं। जैसे bad fat का सेवन करने से पेट की चर्वी बढ़ जाती है। वहीं जो लोग नीद नहीं पूरी करते उनके पेट की चर्वी भी समय के साथ बढ़ जाती है। शरीर के fat को कम करने के लिए शारीरिक गधिविधी जरूरी होती है। अगर आप पूरे दिन बैठे या लेटे रहते हैं, तो भी पेट की चर्वी कम करने में मुश्किल हो गी है। कई लोगों का पेट बाहर की और लटका होता है, ये चर्वी अलग से नजर आती है, पेट की चर्वी आपका लुक खराब कर देती है। पेट की चर्वी अचानक से नहीं बढ़ती, इसके पीछे लंबे समय से दोहराई जारी गलत आदते हैं हो सकती है। जैसे बैट फैट का सेवन करने से पेट की चर्वी बढ़ जाती है, वहीं जो लोग नीदी नहीं पूरी करते, उनके पेट की चर्वी भी समय के साथ बढ़ जाती है। शरीर के फैट को कम करने के लिए शारीरी गधी विधी जरूरी होती है। अगर आप पूरे दिन बैठे या लेटे रहते हैं तो भी पेट की चर्वी कम करने में मुश्किल होगी नीबू पानी एक ऐसा डिरिंक है जिसके बाले में हर कोई जानता है मगर इसके फायरों से अंजान है नीबू पानी दिन की शुरुआत करने के लिए एक शानदा डिरिंक है जो एक दम फरेश, हाइडरेडिंग और एंटी आक्सिडेंट से भरपूर है नीबू में पैक्टिंड भी होता है जो एक गुरंशेल फायवर है यह आपको संतुष्ट मैसूस कराता है जो चर्वी बढ़ाने घटाने में काफी मददगार है नीबू पाने बनाने के लिए बस एक गिलास पानी में आधे नीबू करस निचोड़ कर सुबह इसे पी लें सुबह के लिए जीरे का पानी एक और बढ़िया विकल्प है जीरा फाइबर और पुशक तत्तों का एक अच्छा शुरोत है जो आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ावा देने और वजन घटाने में मदद कर सकता है जीरा पानी बनाने के लिए बस एक चमच जीरा की बीच को एक गिलास पानी में रात भर के लिए भिगो दें सुबह बीजों को च्छान लें और पानी पी लें यह आपके पाचन तंत्र को भी मजबूत बनाता है ग्रीन टी एक लोग के लिए वेट लॉस्ट ड्रिंक है यह एंटी ऑक्सिडेंट और क्रेटेचिन के साथ पैक्ट होती है यह ऐसे योगिक हैं जो मेटाबॉलिज्म को बुष्ट करने और वसा यानि हैट को जलाने में आपकी मदद करते हैं ग्रीन टी बनाने के लिए बस एक ग्रीन टी बैक को गर्म पानी में तीन से पांच मिनट के लिए डुबो दें और इससे सबसे पहले सुबह खाली पेट पिए जीटॉक्स वाटर विशाक्त पदार्थों को बाहर निकाल दे और आपकी पूरे स्वास्त में सुधार करने एक शानता तरीका है यह आपकी मेटाबॉलिज्म को बढ़ा कर और वाटर टेंशन को बूश्ट कर वजन कम करने भी आपकी मदद कर सकता है डिटॉक्स वाटर बनाने के लिए बस अपने पसंदीदा फर सबजीयां और जड़ी बोटियों को पानी से भरे हुए जग में डालें इसे राद भर के लिए फिरिज में रख दें और पूरे दिन इसे पीए यह धियान रखना महत्पूर है कि इनमें से किसी एक पियो को पानी पीना काफी नहीं है आपको एक स्वस्त आहार का परण करने और नीमी तुरूप से वेयाम करने की भी और शक्ता है हाला कि यह पिये आपके वजन घटाने की आतरा में सहायक हो सकते हैं इन सब के अलाव पर्यापत नीद लेना भी जरूरी है अनहेल्दी फूड के सेवन से बचें और हमेशा खुश रहें फ्रेंज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बिल आइकन को दबा दीजिए ताकि जब्धियो में कोई वीडियो अफ्लोड करो तो आप तक पहुंच जावे हो वीडियो कैसा लगा कमें बताइए और वीडियो को लाइक करना न भूले फ्रेंट ठीक है फ्रेंट और चैनल को जिसीडियो सब्सक्राइब कर लीजिए तो फ्रेंट मिलते है नेक्स वीडियो में ओके फ्रेंट बाय